चलिए दोस्तों आ गया है हफते का आखरी दिन टेक निउस के लिए क्योंकि संडे को टेक निउस होती नहीं है और आज मिलाएं आपके लिए कुछ ताजा, गर्मा, गरम कबरे बहुत ही जबरदस है सबसे पहले तो कहे दू एक अच्छी खबर है, खुश खबर है YouTube Originals जो दो-तीन सालों पहले YouTube ने लाँच किया था और कुछ exclusive content डालते थे, सिर्फ premium YouTube members के लिए अवेलेबल था, लेकिन आब वो होने वाला है free कि इसका मतलब आप जाके YouTube Originals का जो content होता है वो देख पाऊगे, सिर्फ इतना ही कि जैसे दूसरे वीडियो पर आपको ads दिखते हैं वैसे ही आपको YouTube Originals के वीडियो में भी ads दिखेंगे और जो premium members है उनके लिए ad-free experience होगा हमें आदत है ads देखनी की कोई problem नहीं but this is great news September 24th से YouTube Originals देखना चालो है और दोस्तों यह जो अगली खबर है बहुत important है क्या पिछले कुछ दिनों में आप आपके smartphone पे देख रहे हो कि आपकी battery drain हो रही है इसका reason पता चल गया है आज एक report आई है जिसमें का है कि Google Play Services यह जो है अगर आपने update किया है latest version को तो यह जो प्ले services है उसकी वजह से उसमें बग है जिसकी वजह से आपकी जो battery है वो drain हो रही है Google ने भी acknowledge कर दिया है और बहुत ही जल्दी उसका भी update आने वाला है Google Play Services के सिवा कोई भी smartphone चलता नहीं है Android का और वो ही अगर बैटरी खा रहा है देन इस बाद नूस लेकिन चिंता मत कीजिए Google है जल्दी अप्डेट देए और दोस्तों आप अगर नहीं हो तो बता दूँ मेरा नाम है आरून प्रभुदेश सही आप देख रहे हो यदि 24 और अगर नहीं हो तो हर रोज के जैसा सबस्क्राइब कीजे लेकिन जो सब्सक्राइब हो मत कीजिए वरना अन सब्सक्राइब हो जाओगी सब्सक्राइब कीजे बेला बजाईए और कीजे सब वीडियो के नोडिफिकेशन आपको 100% मिल जाएंगी। और दोस्तो, Redmi Note 8 Pro के उपर हमने आज एक वीडियो डाला हुआ है, बहुत सारी चीजे बताई हैं, आपको पता चल जाएगा कि वहीं क्या होने वाला है, 64 मेंगा विक्सेल, क्वार्ड कैमेरा, प्रोसेसर जबरदस होने वाला है, वीडियो ज़रूर दिखेंगा। Motorola One Action Launch हो गया, यह हो गया है, मेक्सिको, ब्रजील, उन कंट्रीज में इधर भी आएगा, लेकिन यह Motorola One Action क्यों नाम दिया है, क्योंकि इसमें GoPro के जैसे Action Camera है, कुछ नहीं दोस्तो, वाइड एंगल है, 117 डिग्रीज का ट्रिपल कैमेरा है पीची की तरफ, Exynos 9609 प्रोसेसर पे इसकी जो प्राइस है दोस्तो, वो कुछ 290 डॉलर से, इसका मतलब 20,000 रुपे के करीब है, अब 9609 प्रोसेसर इतना भी ज्यादा फास्ट नहीं है, तो इंडिया में अगर इस प्राइस पे आएगा, तो कोई नहीं करीब, दोस्तों कल मैंने आपको बताया था, OPPO Reno2 के ब होने वाला है, 13 Megapixel का होगा, उसके बाद में 8 Megapixel and 2 Megapixel, इस में से जो 2 Megapixel होगा, वो depth sensing होगा, 48 Megapixel, primary sensor है, बाकी के ultra wide angle है, और फिर टेली फोटो है, जो main है, वो टेली फोटो है, 28 फोटो है, इसकी date और कहां पे launch होने वाला है, ये बाहर आगया है, Munich, Germany में launch होने वाला है, ये September 19th को, इसका मतलब जादा दूर नहीं है, एक महिने में हमें पता चलेगा कि भाई, DXO Mark के chart पे, ये Note 10 जो अभी अभी launch होआ है, उसको beat करेगा, camera के मामले में, आएगा तब देखेंगे, बहुत एक्साइटिंग camera होगी, कल मैंने आपको Redmi 8 के बार में बताया था कि 10 पे लिस्टिंग हो गई, आज उसके specs भी भार आगये, मुझे समझ में नहीं आता है, दोस्तों कि 10 पे आगया, सब specs भार आ जाते है, इधर से, उधर से, उधर से, सब जमां करके, लोग बता दे और सबसे बड़ी बात दोस्तों, 5000 mAh की बैटरी होने वाली है इसमें, 5000 mAh, मैंने कल के या परसो के वीडियो में कहा था कि Redmi आजकल 4000 वाले ला रहा है, तो बहुत ही जल्दी 5000 पे पहुँच गए है, which is a great thing, and screen जो होने वाली है, 6.2 इंच की HD+, normal LCD, TFT display, Galaxy S series की बारे में कुछ खबर आ रही है, वैसे भी दोस्तों, Galaxy जो हमेशा खबर में रहता है पूरे साल, पहले 6 महीने हम S के बारे में बात करते हैं, और बाद में जो 6 महीने होते है, Note के बारे में बात कर रहे है, अब हमने बात चालू कर दी है, S11 के बारे में, और इसमें आने वाला है, 108 मेगाप लेकिन उसके पहले एक smartphone में अलग brand के आने वाला है ये sensor वो कौन सा है आपको पता होना चाहिए बहुत बार कहा है मैंने बहुत सारे लोगों ने पूरे news में है ये जरूर बताएगा comment section में कौन सा है वो phone पहला phone जिसमें 108 MP का camera हो और दोस्तों कल एक खबर देना मैं भूल गया जो मैंने लिखी थी कल के news में देने के लिए लेकिन पता नहीं कहां चली गई बताई ही नहीं तो मैं भूलूंगा नहीं आज आज बताऊंगा आपको realme buds 2.0 launch हो रहे हैं redmi realme 5 and realme 5 pro के साथ redmi के साथ realme 5 and realme 5 pro के साथ realme buds 2.0 launch होने वाले जब ये पहले आय थे दोस्तों हम मुझे बहुत अच्छे लगे थे एंड इशान अगरवाल ने कुछ फोटो भी डाल दिया ट्वीटर के ऊपर उसका तो अच्छी बात है जब आएंगे टेस्ट करेंगे अन्बोक्सिंग करेंगे सब कुछ आपको बताएंगे बट इस आर वेरी गुड इयर फोन्स एट अगर दिखा है आपको तो जाईए कमेंट सेक्षिन में है टाइमस्टैंप डालिए और स्पेसिफिकली हमें बताइए आपने क्या देखा क्योंकि अगर आप सही हो तो आप जीत पाओगे पेटीम का गिफ्ट वाउचर और कल के हमारे पेटीम का गिफ्ट वाउचर के विन टेक नेम ऑफ आर सूपरसार हमारे जो सूपरसार होते हैं जो हमें हमेशा फॉलो करते हैं उनका नाम लेने का वक्त होता है कल के हमारे तीन सूपरस्टार फीचर कमेंटर्स हैं रिशिकेश मापारी निगेल ब्रगांजा और अंश रावत कॉंगराचुलेशन ऐसे ही रहेंगे हम आपका नाम लेते रहेंगे चलिए दोस्तों आज कि हमारी ट्रैकिंटेक न्यूज एपिसोड नमबर फॉर नाइन्टीफाइव पाच्व की लिए सिर्फ पांच रह गए है खताम होती है इधर ही अगर अच्छी लगी लाइक जरूर कीजेगा सब्सक्राइब नहीं वो कर दीगा शेरिंग करना आपके हाथ में है रिमाइंड करना मेरे हाथ में चलिए उस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो था कीप ट्रैकिंट